खबर रीवा जिले से आ रही है, जहां नगर निगम के शांति विहार कॉलोनी में बिल्डर के द्वारा सार्वजनिक टैंक पर कब्जा कर पार्किंग बनाने का मामला प्रकाश में आया है। यहां के स्थानीय निवासियों ने महापौर अजय मिश्रा बाबा से मिलकर शिकायत दर्ज कराई है। स्थानीय लोगों ने बताया कि बिल्डर बाबूलाल सिंह द्वारा कॉम्प्लेक्स बनाया गया है। कॉम्प्लेक्स बनाने के बाद बिल्डर ने सार्वजनिक टैंक पर कब्जा कर लिया है। इतना ही नहीं, जो उनकी जमीन थी उस पर निर्माण कार्य तो कराया ही गया, जो राष्ट्रीय राजमार्ग की जमीन थी उस पर भी अतिक्रमण कर पार्किंग बना लिया है, जिसके चलते बारिश के समय बाढ़ आने पर पूरा पानी कॉलोनी में भर जाता है। स्थानीय लोगों की शिकायत पर महापौर ने कहा कि जोन अधिकारियों को निर्देशित कर दिया गया है और शीघ्र ही टैंक और अतिक्रमण की गई जमीन को मुक्त कराया जाएगा।
वही एक कॉम्प्लेक्स बन रहा है जिसने सरकारी टैंक में कब्जा कर लिया है, उसके ऊपर पेवर ब्लॉक वगैरह लगा दिए हैं, तो कॉलोनी वासियों का जो सीवर लाइन का पानी है वो तो पूरा जाम हो जाएगा, सीवर की पूरी समस्या ही खड़ी हो जाएगी नए सिरे से। तो ये गलत है इसी संदर्भ में। और उसके चारों तरफ भी अनाधिकृत रूप से अतिक्रमण किया गया है कॉम्प्लेक्स के चारों तरफ, जो कि सरकारी है।
महापौर जी ने क्या आश्वासन दिया?
और निर्माण भी जो हुआ तो वो मापदंडों से विपरीत हुआ है।
महापौर जी ने क्या कहा आप लोगों ने, जब आप लोग मिले क्या बोला उन्होंने? कहा कि हम इसको दिखवाएंगे।
महापौर जी ने तो आश्वस्त किया है कि हम उस समस्या को दूर करवाएंगे।
महापौर जी से शांति विहार कॉलोनी के आम जनों के साथ में एक चर्चा की गई और उनसे ज्ञापन दिया गया है। शांति विहार कॉलोनी जैसे प्रवेश करते हैं उसी के बगल में एक बिल्डर बाबूलाल सिंह जी द्वारा एक मल्टी कॉम्प्लेक्स बनाया गया है और कॉम्प्लेक्स बनाने के बाद उन्होंने क्या किया है, हाउसिंग बोर्ड द्वारा एक सार्वजनिक टैंक बनाया गया था, उस टैंक में भी कब्जा कर लिया गया है और जितनी उनकी ज़मीन थी उसमें तो कंस्ट्रक्शन कर लिया, एनएच की ज़मीन में उन्होंने अनाधिकृत कब्जा करके पार्किंग आदि बना लिया है। और जिससे क्या है, कॉलोनी में जब भी बाढ़ आती थी तो वो पानी निकल जाता था। अब उनके कारण उन्होंने ऊंचा कर दिया है तो पूरा कॉलोनी बैक प्रेशर मार के कॉलोनी में जाएगा। इन समस्याओं के लिए शांति विहार कॉलोनी के सभी लोग हस्ताक्षर करके महापौर जी से 50-60 लोग मिले, उनसे चर्चा हुई। महापौर जी ने कहा है कि जो भी नियम के विरुद्ध कार्य हुआ है उस पर एक्शन होगा और अतिक्रमण को मुक्त कराया जाएगा।
अभी भी काम जारी है पार्किंग का।
कल तो जारी था, कल हम लोगों ने सभी लोगों ने देखा भी था और उसकी फोटोग्राफी भी हुई थी और महापौर जी को बताया गया, आयुक्त महोदय को बताया गया और इसमें देखते हैं शासन प्रशासन क्या कार्रवाई करता है।
ये जानकारी हमें कल हुई है और उसके लिए मैंने जोन प्रभारी को भी बोल दिया है और जो अतिक्रमण के लोग हैं उनको भी बोल दिया है कि जो सेप्टिक टैंक है वो सार्वजनिक है, उसके ऊपर कोई अतिक्रमण नहीं होगा और उसके ऊपर कोई पार्किंग भी नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि वो डेंजरस है। कभी भी उसकी छत के गल गई होगी, पुराना है, गिर सकती है, उससे कोई जनहानि हो सकती है। इसलिए अगर उन्होंने ऐसा किया है तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, जुर्माना कराया जाएगा और उसको खाली भी कराया जाएगा।